तन रहे काम में और मन रहे राम में, यह कहावत जिसने कही है, आज उन्हीं का किस्सा आपको सुनाता हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चेतन वशिष्ठ। यह किस्सा है रोहिणी दिल्ली की रहने वाली अन्नू मलिक का। अन्नू मलिक बताती हैं कि बचपन से ही भगवान की सेवा करती थी, सबके लिए खुशियां बांटती थी, खुश रहती थी, सबकी मदद करती थी। बहुत अच्छा स्वभाव, सारी चीजें अच्छी थी। माता रानी की पूजा करती थी, भगवान शिव की पूजा करती थी। घर में नॉर्मल जैसा सब पूजा करते हैं वैसे ही पूजा करती थी। दुनिया में कुछ ऐसे लोग होते हैं दोस्तों जिन्हें भगवान चुनते हैं अपने कामों के लिए, कुछ संदेशों के लिए। अब हुआ यूं कि अन्नू मलिक जो हैं खुशियां बांटती थी, सबसे प्यार करती थी। एक रात सपने में भगवान कृष्ण आए और भगवान ने कहा, अच्छे काम करती है, सबका भला करती है, सबकी मदद करती है, तू मेरी प्रिय है। लेकिन एक काम जो तू करती है उसकी वजह से मैं तुझे पाप की सीढ़ी पर चलते हुए नहीं देख सकता। यह है तेरा मांसाहारी होना। तू सात्विक भोजन किया कर, तू मेरी प्रिय है। यह सपना आया, भगवान ने दर्शन दिए, सपना टूट गया, रात खत्म हो गई। दो चार दिन अन्नू ने वेज खाना खाया, शाकाहारी खाना खाया, सात्विक भोजन किया। बात पुरानी हुई लेकिन स्वाद की बात थी। अब फिर से नॉन वेज सामने आया और उन्होंने खा लिया। वो भूल गई उस सपने को, वो भूल गई कृष्ण की बात को और मांस खाना शुरू कर दिया। मांसाहारी हो गई फिर से। दोस्तों हुआ यूं कि नॉनवेज खाने के बाद उनकी सेहत खराब हुई और सेहत इतनी ज़्यादा खराब हुई कि उनको हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ा। परेशान थी, इलाज चल रहा था। कृष्ण की वह बात फिर से याद आई कि भगवान ने सपने में आकर कहा था कि तू मांस खाना छोड़ दे, तू मेरी प्रिय है। दोस्तों जब भी हम तकलीफ में होते हैं तो भगवान को याद करते हैं और भगवान को याद करते हैं तो भगवान की बातें भी याद आती हैं। यह बात याद आई और वह भौचक्की रह गई। उनको लगा कि उन्होंने गलती की है भगवान की बात ना मानकर। फिर उन्होंने सोचा कि भगवान ने इतना सब कुछ दिया है जीवन में, सारी खुशियां, अच्छा परिवार दिया, दो बच्चे, पति, प्रेम, सब कुछ, सब कुछ तो दिया, दौलत सब कुछ है। भगवान ने इतना कुछ दिया है और भगवान ने तो सिर्फ एक ही चीज मांगी है कि मैं सात्विक भोजन खाऊं, मांसाहार छोड़ दूं, तो क्या मैं इतना नहीं कर सकती? यह बात जब मन में आई तो उन्होंने निर्णय लिया कि आज से मैं शाकाहारी हो जाऊंगी, सात्विक भोजन खाऊंगी। तो ठीक होकर घर चली गईं। घर में सात्विक भोजन बनने लगा। वह भागवत सुनने लगी, भागवत पढ़ने लगी। थोड़े दिन बीते और घर में कृष्णमय वातावरण हो गया। सुबह शाम भगवान कृष्ण का नाम घर में लिया जाता था। फिर से भगवान सपने में दिखाई दिए इस बार अन्नू बताती हैं कि भगवान सिर्फ मुस्कुरा रहे थे, भगवान कुछ नहीं बोले। सुबह उठी, उन्होंने अपनी बात जो है पंडित जी को बताई। पंडित जी को बोला कि पंडित जी मुझे पहले भगवान इस तरह दिखाई दिए थे और अब जो है सिर्फ मुस्कुरा रहे थे, इस तरह से दिखाई दिए हैं। कृष्ण मुझे बार बार दर्शन देते हैं। पंडित जी ने कहा कि तुम भगवान की प्रिय हो, भगवान तुम्हें प्यार करते हैं, भगवान तुमसे लड्डू गोपाल की सेवा मांग रहे हैं। और पंडित जी ने अन्नू को एक लड्डू गोपाल दे दिए। लड्डू गोपाल का घर में आगमन हुआ। अनु बताती हैं कि जीवन बदल गया मेरा, वातावरण जो है कृष्ण में हो गया। अब सिर्फ कृष्ण की बातें होती हैं। सुबह शाम उनकी सेवा में लगी रहती हूँ, उनके वस्त्र बदलना, उनको भोजन करवाना, उनको भोग लगाना, उनकी पूजा करना, उनसे बातें करना, सारा दिन कैसे निकल जाता है मुझे खुद नहीं पता। आसपास जो भी माहौल मिलता है कृष्ण का माहौल मिलता है, चारों तरफ कृष्ण की ही बातें होती हैं। अनु बताती हैं कि उनके दो बच्चे हैं, एक का नाम खुशी है और एक का नाम मनन है। दोनों स्कूल जाने से पहले माथे पर चंदन का टीका लगाकर जाते हैं। भगवान उनके घर में रहते हैं, ईश्वर उनके घर में रहते हैं। वह कहती हैं कि तन लगा लो काम में और मन लगा लो राम में। उनके घर पर जो वातावरण है कृष्ण में है। अब वह प्रेम में डूबी रहती हैं। उन्होंने हमें लिखा है कि मेरा एक ही सपना है कि मेरी आखिरी सांस जो है कृष्ण के चरणों में, भगवान के चरणों में हो। दोस्तों, उनका यह संदेश है कि आप अपने पेट को कब्रिस्तान ना बनाओ, सात्विक भोजन करो, प्रेम से रहो। ईश्वर किसी न किसी को इस धरती पर भेजता है किसी न किसी संदेश की वजह से। कोई संदेश किसी के जरिए आता है तो कोई संदेश किसी के जरिए। यह संदेश अनु मलिक के जरिए आया। तो वो कहना चाहती हैं कि आप सात्विक भोजन करो और आनंद लो जीवन का। प्रकृति ने, ईश्वर ने हमें इतना कुछ दिया है, इसमें मन खुश रहेगा, तन खुश रहेगा, तो हम जीवन का आनंद ले पाएंगे। बड़ी पुरानी कहावत है, जैसा खाओगे अन्न वैसा रहेगा मन। आप खुश रहिए, सुखी रहिए, ये मंगल कामना करते हैं। जय shri krishna, radhe krishna.